लो फ्रेंड वेल्किम बैक टो माइने वीडियो तो फ्रेंड्स आजम बनाएंगे दो कलर की मोजे जिसमें एक कलर वाइट होगा और एक पिंक होगा आप अपने हिसाब से कोई भी कलर ले सकते हैं और यह मैंने लिया है थ्री प्लाई वाले उन आप इस जगह पे वन प्लाई मैंने कर दिया है तो दूसरा प्यार में मैं आपको समझाओंगी कि मैंने किस तरह से बनाया है मैंने यह इसे इसले दिखा रही हूं कि ताकि आपको आइडिया लग सके कि यह किस तरह का इसका डिजाइन और किस तरह से बनके आएगा यह कुछ इस तरह से बनके आएगा यह चाहते हैं तो एक डिजाइन और − इस तरह से हम डिजाइन माइनस करते जाएंगे जिसके वाज़ा से यह और चोटा और चोटा बनते जाएगा और बड़ा करना चाहते हैं तो एक डिजाइन आप प्लस करते जाएगे तो आपका ऐसे हो जाएगा तो बहुत सुन्दर है बहुत ही इजी तरीका में बताऊंगी और अध्यान से देखिए इते जाएगे वीडियो वीडियो अच्छा लगए तो लाइक सेस्क्राइब जरू करके जाईएगा तो चलिए बनाना स्टार्ट किया जाए बहुत ही सुन्दर सा मुझा तो यहां से मैं स्टार्ट करूंगी इसको और यहां पर देखिए मैंने सिलाई भी की है यहां से पहले वाइट कलर के उनसे स्टार्ट करेंगे, तो इसलिए स्टार्ट किया जाए, करेंगे. बहुँ झाल तो यह देखिए, जब हम मार्केर के पाइए, तो यह वाला जो फंदा हमारा है, वाइट वाला जो है, इसको हम पीछे करेंगे, और यहाँ पर मार्कर जो है, इसको हम इसमें कर लेंगे, अब यह जो पिंक वाला है, पिंक वाले को भी हम पीछे करेंगे, और इसको वाइट वाले को हम फिर से आगे करेंगे, क्रॉस करके आ अब जो पहला फंदा हमारा है इसको हम पाइट कलर से बुनेंगे पहला फंदा हमारा उल्टा रहेगा फिर अब इसको पीछे करेंगे बीच वाला फंदा हमारा सीधा रहेगा फिर इसको आगे करेंगे फिर से हमारा लास्ट वाला फंदा हमारा उल्टा रहेगा फिर जो मारकर है इस सलाई पे हम कर लेंगे पहले इसको पीछे कर दे पीछे करने के बाद मारकर को हम इस सलाई पे कर देंगे इसके बाद से जो इस पूरी सलाई उल्टा उल्टा बुन लेंगे अब देखिए हमने उल्टे तरफ से बुन लिया है अब इसको क्या करेंगे 24 फंदे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे अब ये देखिए 24 फंदे हमने यहां पर उल्टा उल्टा बुन लिया अब हम आगा हैं मारकर के पास अब हम मारकर को कर देंगे इस सलाई पे अब क्या करेंगे यह जो पीछे वाला फंदा है इसको आगे करेंगे इसके उपर इसको इस तरह से ट्विस्ट करेंगे इसके बाद जो पहला हमारा फंदा है को ट्विस्ट करने के बाद से इसको हम कर देंगे पीछे और इसको कर लेंगे हम आगे इसके बाद से पहला जो फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे बीच वाला जो फंदा है इसको सीधा बुनेंगे फिर तीसरा जो फंदा है इसको फिर से हम उल्टा बुनेंगे फिर इसक इसको हम कर देंगे पीछे और ये वाला जो पिंक वाला उन है इसको क्रोस करने के बाद से इस तरह से क्रोस कर लेंगे क्रोस करने के बाद से पिंक वाला फंदा हम फिर से आगे करेंगे मारकर को इसके उपर करेंगे और फिर इसको पूरी सलाई हम उल्टा-उल्टा बुन ले अब देखिए हम 24 फंदे पे आ चुके हैं मारकर जो हमारा है इस तरफ कर लेंगे अब ये एक दून को एक दूसरे के उपर इस तरह से क्रॉस करेंगे क्रॉस करने के बाद से जो पहला हमारा फंदा है इसको हम उल्टा ही इस तरह से बुनेंगे उल्टा हमने बुन लिया पिंक कलर आया पिंक कलर को हम इस तरह से करके एक यहां पर फंदा बनाएंगे यहां पर देखिए हमारा यह फंदा बन गया इसके बाद से हमने फंदा बढ़ा लिया अब जो सेंटर पर आएंगे सेंटर का फंदा हमें उल्टा ही बुनना है इसके बाद फिर से अगले फंदे पर आएंगे तो अगले फंदा हमको फिर से पिंक कलर का यहां पर क्रॉस करते हुए फिर से हमें पिंक कलर का ये फंदा फिर से बनाना है यहां पे एक बढ़ा लेना है इस तरह से और फिर से हमें वाइट कलर को इस तरह से क्रॉस करते हुए वाइट कलर का फिर से उल्टा बुन लेंगे यहां पे और फिर से हम मारकर पे आ गए, मारकर को हम इस तरफ कर दिये, और फिर से हम यहाँ पे क्रॉस करना है, पिंक कलर को क्रॉस करते हुए, फिर से पूरी सलाई हमें उल्टा-उल्टा भूल लेनी है, इस तरह से पूरी सलाई हम भूल लेते हैं, और फिर से देखिए हम सीध्य तर पिर आपको डिजाइन बताते हैं कैसे आप करना है दिखिए 24 फंदे हमने बुन लिए अब हम मारकर यहां पर हटा देंगे मारकर हट गया अब जिस कलर का जो दीख रहा है उसी कलर से हम बुनेंगे यानि यह वाइट दीख रहा है तो वाइट कलर से बुनना है तो इसको इसको हम उल्टा भुनेंगे फिर इसको पीछे करेंगे फिर धागा क्रॉस करेंगे पिंक वाला आगे करेंगे फिर हम इसको भुनेंगे उल्टा फिर इसको पीछे करेंगे फिर धागा क्रॉस करेंगे वाइट वाला लेंगे अब यह जब सेंटर में आएंगे तो वाइट वाला सीधा भूनेंगे फिर धागा क्रॉस करेंगे फिर इसको आगे करेंगे पिंक वाला फिर इसको उल्टा भूनेंगे फिर इसको पीछे करेंगे फिर से वाइट वाला क्रॉस करेंगे आगे करेंगे और इसको उल्टा भूनेंगे फिर इसको पीछे करेंगे पिंक वाला स से क्लोर्स करेंगे और ये पारकर निकाल देंगे और इसको आगे करेंगे और अब व्र्डाए भूंगें अब पूरा फंड़ा व्र्डाई भूल लेना है पिंक निया है अब बुनके और फिर उल्टे साइड से भी हमें यहां डिजाइन के पास आज आएंगे तब जाके आपको बताते हैं क्या करना है यहां पर हम 24 फंदे यह हमने बुन लिया अब यह क्या है कि अब यह हमारा आया वाइट फंदा अब इसको क्या करेंगे इस तरह से क्रॉस करते हुए वाइट फंदे को वाइट फंदे से ही बुनेंगे पिंग फंदे को पिंग फंदे से ही बुनेंगे अब हमारा फिर से आगया white fonda अब हम क्या करेंगे यहाँ पे हम बढ़ाएंगे तो पहले लाइन में हमने white color से बढ़ाया था दूसरी लाइन में हमें pink color से बढ़ाना है एक बढ़ा लिया और फिर से हमें एक और बढ़ा लेना है दो फंदे हमारे यहां पर बढ़ा लिया अब फिर से हम यहां पर हमने वाइट के उपर वाइट बूल लेंगे पिंक के उपर पिंक बूल लेंगे आप यहां पर 24 फंदे हमारे जो है इसको हमें बूल लेंगे अब यहां पर 24 फंदे कर लिये हैं सीधी तरफ से हम आके अब जो कलर से जो फंदा हमारा दीख रहा है सेम उसी कलर से बूलेंगे सीधे तरफ से हमें कोई वो नहीं करना है बस फंदा जिस कलर से दिखेगा उसी कलर से हमें बून लेना है अब ये वाइट वाला फंदा हमारा पीछे है इसको हम आगे करेंगे पिंक वाला फंदा हमें इस तरह से क्रॉस करके इसको पीछे कर देंगे और वाइट वाले फंदे को हम वाइट से ही बुनेंगे, इसको पीछे करेंगे, पिंक वाला अब आगे करेंगे, पिंक वाले को हम पिंक वाले से ही बुनेंगे, अब फिर से इसको पीछे करेंगे, क्रोस करके वाइट वाला हम आगे लाएंगे, फिर यो तीन हमारे दीख रह पिछे जाएगा फिर पिछह करेंगे भी ओलस्टी मेंगे पिसे अब मनेकुला दीण सत्व काहिरा करेंगे नरेकर रोधकिन में ओल्टा गुण étéगिखकों कीयआ में फिर प्सक्ष्ट जाए 24 फंदे Pink और समें 24 फंदें फृच्व से 30 बुनके पर स्ख़ान आते हैं अब दीजाइन पर देखिए अगया वाईट को से 24 फंदे दिख रहा है तो उट को हमेंBeau मों सीफस्टकाइब अब इसको जो वाइट दिख रहा है वाइट को फिर से हमें वाइट ही बुणना है अब हम यहां पर आ गये जहां से हमारा फंडा बढ़ेगा अब इस जगा पे हमें अब Watching Planet को अब हम यहां её बढ़ाएंगे हमने बढ़ा लिया अब फिर से हमें वाइट को वाइट ही बुनना है आप फिर से हम यहाँ पर पिंक बढ़ाएंगे एक सलाई में पिंक बढ़ाना है फिर बढ़ लिया हमने से फिर से हमें प्रोस करेंगे फिर से व्हाइट को वाइट और पिंग को पिंग इस थरय से हमारा फिर हो गया हम कुरी सलाई हम पिंक बुल लेंगे Mississippi तरफ से 24 फंदे हम पिंक बुल लेंगे ब हाते हैं दिजाइन पेडिकाते हैं कि अल्टे तरफ तो वाइट वाला फंदा हम आगे करेंगे इसको हम इस तरह से क्रॉस करेंगे और यहां पे हम उल्टा बुल लेंगे पिंक पे पिंक बुल लेंगे यह वाला फंदा पीछे करेंगे वाइट वाला फंदा हम फिर से आगे करेंगे क्रोस करके फिर से हम वाइट पर वाइट बुन लेंगे फिर से हम इसको पीछे करेंगे पिंक वाला फंदा आगे लाएंगे क्रोस करके फिर से पिंक पर पिंक बुन लेंगे अब हम आगे बीच वाले फंदे पर बीच वाला फंदा हम सीधा का सीधा ही बुनेंगे सीधा का सीधा बुन लिया फिर से पिंक वाला फंदा आगे करेंगे और फिर से यहाँ पे उल्टा बुन लेंगे फिर इसको पीछे करेंगे फिर से इसको क्रॉस करेंगे आगे करेंगे फिर से इसको उल्टा बुन लेंगे फिर से इसको पीछे करेंगे फिर से पिंक वाला फंदा आगे करेंगे फिर से उल्टा बोलेंगे यानि आगे की तरफ से हमें कोई फंदा बढ़ाना नहीं है बस बीच वाला जो फंदा है उसको हमें सीधा बोलना है बाकि जिस कलर का जो फंदा दीख रहा है उस कलर का हमें ब देखिए हम उल्टे तरफ से आ गया है अब यह देखिए ध्यान से जो हमने डिजाइन वाला वाइट कलर डाला है तो एक दो तीन चार पांच पांच फंदा यह हो गया है लेकिन यह ऐसे ही बढ़ते जाया गा तो इसके लिए अभी क्या करना है कि यह पहले के जो दो फंदे ह इन दोनों फंदे को हमें पिंक कलर से ही कर देना है तो देखिए ध्यान से किस तरह से करना है पहले तो हम इसको क्रॉस करेंगे क्रॉस करने के बाद इसको भी पिंक कलर से बुन देना है और इसको भी पिंक कलर से बुन देना है अब यह दिखिए हमने दो फंदे एक्ट्रा कर 24, 25, 26, 26 फंदा हो गया, अब हम क्या करेंगे, वाइट वाले को वाइट कलर से बुनेंगे, पिंक वाले को पिंक कलर से बुनेंगे, अब देखिए हमारा ये, ये सीधा हमारा फंदा आ गया, अब सीधा फंदा आने से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम वाइट कलर से एक फ पन्दा फिस्ट यहां बढ़ा देंगे बढ़ गया इसके बास जो जैसा दिख रहा है वैसा ही बुंते जाना है यानि पींक पे-ट वाइट पे-वाइट अब देखिए यह लास्ट वाले फिर से दो फंदे आये उधर से हमने लास्ट वाले फंदे को पिंक कर दिया था इसी तरह से हम लास्ट वारे दो फंदे जो हमारे हैं पिंक का पिंक ही कर देंगे यानि दो फंदे हमारे अब इधर से एड़ हो जाएंगे इसमें 24 फंदे में एड़ हो जाएंगे इस तरह से हमारे ये टोटल 26 फंदे हो गए चलिए ये पूरा बोलने के बाद से 26 फंदे सब इस फंदे बुल लिए अब जो फंदा जिस कलर से दीख रहा है हमें उसी कलर से बुलना है वाइट वाला फंदा हम आगे करेंगे पिंक वाला फंदा हम पीछे करेंगे क्रॉस करते हुए अब ये वाइट वाला फंदा आगे आएगा आगे आके उल्टा बुनेंगे फिर वाइट फंदा पीछे करेंगे फिर पिंक वाला क्रॉस करके आगे करेंगे फिर से इसको उल्टा बुनेंगे फिर से पिंक वाला फंदा पीछे क्रॉस करके वाइट वाला फंदा आगे फिर ये बीच वना worms बढ़ रहा है इसको हम सिधा का सिधा ही भूनेंगे आगे से थ्यान है कोई निंबढ़ेगा और पीछे से इसी पालएब फर शेज को पीछे करेंगे फिर से आगे करेंगे पर पूर्ब से जह से दिख रहा है उसी तरह से गोल लेना है उल्टा उल्टा फिसे इसको पीछे और फिसे हम 26 फंदे पे आ गए 26 फंदे हमें उल्टे उल्टे बुनने हैं यह पूरा यह 26 फंदा बुनने फिर उल्टे तरफ से भी 26 फंदा बुनने फिसे हम दिजाइन पे आते हैं अब देखिए यह हमने 26 फंदे सीधे तरफ से भून लिया 26 फंदे हमने उल्टे तरफ से भून लिया अब हम क्या करेंगे यह वाइट हमारा दिख रहा है वाइट को वाइट भूनेंगे क्रोस करते हुए पिंक को हम पिंक भूनेंगे फिर से वाइट को वाइट बुनेंगे अब हम आ गए डिजाइन पे अब डिजाइन पे हमें एक सलाई हमने वाइट बुन लिया था अब हम यहाँ पे पिंक कलर से बढ़ाएंगे पिंक कलर से बढ़ा लिया वाइट पे अब हम वाइट ही बुनेंगे अब फिर से हम यहाँ पे पिंक कलर का एक फंदा और बढ़ाएंगे फिर से वाइट पर वाइट बुनेंगे पिंक पर पिंक बुनेंगे फिर से वाइट पर वाइट बुनेंगे और पिंक पर पिंक बुनते हुए लाश तक आएंगे 26 फंदे हम लाश तक बून लेंगे सीधे तरफ से भी 26 फंदे हम लाश तक बून लेंगे डिजाइन तक फिर हम डिजाइन पर आते हैं देखिए फिर से हम सीधे तरफ से आगए हैं आप जिस कर्म आठेगर हमारा दीख रहा है वह इसी कर्वाल से बुनना अधर्श से क्रुच आधर हमारा उल्टा दोलना बाते हुए, जौति जो 27 आधर्शंद को पिछ 20 आधर पिल नेद्टीों और जाधा हमारा हमाते उल्टा दीख़ेंगे अब ध्यान दीजिएगा इस बात का कि जब यह हमारा डिजाइन एक दो तीन चार चार गांठे इसमें पड़ गई एक दो तो हमने यह बंद कर दिया एक दो तीन चार चार गांठे देखिए इसमें पड़ गई अब यह हमारा यह बंद होगा इस तरफ से तो अब हम इसको बं करेंगे सिदी तरफ से हमने 26 फंदे बुन लिया इअब हम आगे डिजाइन पे अब हमें यह वाला डजाइन बंत करना है जब चार-चार गाठे होते जाएं गे क्राइडरे जाएंगे और रखी घे में आप तरह से हमारे 26 के बदले 28 फंदे इधर से और 28 फंदे उधर से हो जाएंगे बाकी के फंदे हमें जो जिस color से दिख रहा है उसी color से बुनना है जब हम बीच में आते हैं यह देखिए जहां पे हम center में आते हैं जहां से design पड़ना है अब वहां पे हमें फिर से अब यहां पे बढ़ाएंगे white color से पिछली बार हमने पिंक कलर से बढ़ाया था, अब इस बार हम वाइट कलर से बढ़ाएंगे, ये वाला फिर से वैसे, फिर से हमें वाइट कलर से यहाँ बढ़ाना है, पिंक को पिंक, वाइट को वाइट, और फिर से ये दो फंडे हमें इसमें एड कर दने हैं, और यहाँ त यह रहेगी पहले भी बताया हमने आपको तो यह हमें कितना बुलना है अगर आप पांच और छे नंबर का बना रहे हैं तो यह जो लाइने हैं डिजाइन है यह हमारा आठ होगा अगर आप साथ और आठ नंबर का बना रहे हैं तो यह वाला जो डिजाइन हैं हमारा बारा रह चलिए 12 डिजाइन डाल लें फिर दिखाते हैं क्या करना है हमने इतना भून लिया है कितना डिजाइन यह हुआ अध्याम से देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह और यह बारा वाला है यह वाला बारा वाला है अब हम इतना ही बुनेंगे इतना ही करना है यहां से जो यहां से कट कर लेंगे और हम इनिवाइठ 생 देचंगे अब यहां से इसे जोड़ देंगे, यहां से हम जोड़ लेंगे, जोड़ने के बाद से उल्टा उल्टा चार सलाई बुनना है, दो इधर से, दो इधर से, यानि चार सलाई हमें बुननी है, तो चलिए इतना बुनने फिर दिखाते हैं, यहां पे हमने चार सलाई हमें बुनन और एक तरफ और स्माहें पहले कि इन फिर कर दो पहले को पहले कि यहां step है कि देगा एक पया दोह दा कर दोगर हम स्तरफ कर के भुणते यहां चलो कैंठा कि फर से दोपागीивает दिवाइट कर दिया है इधर है 48 और इधर है 49 तो हम क्या करेंगे इसको हम सेंटर में आ चुके हैं अब हम क्या करेंगे इधर से 8 सलाइया और बुन लेंगे उपर की तरफ अब इधर वाला हम नहीं बुनेंगे 8 सलाइया हम इधर से मीडियन और से और नहीं नेग combustion से छान लाइने हो गहीं ऊको बुल लेंगे अब हमने पीछे की तरफ से आएंगे और पीछे की तरब से हमें इसी खतम करना है, यानि इसे घटाते जाना है, किस तरब से करना है, ध्यान से देखियेगा। पहले ये फंदा दो लेंगे, दो को हम एक कर देंगे, इस तरह से फिर जो एक होगा एसी के उपर से फिर से हम सलाई के उपर चढ़ा देंगे फिर से पहले ये और फिर एक और फंदा लेके हम घटा देंगे फिर से यही वाला फंदा लेंगे और फिर एक और फंदा ले लेंगे और फिर से इसे हम दो का एक कर देंगे इसी तरह से हमें लाश्ट तक करते जाना है तो हमारा अब यहां पे हम अधागा हम थोड़ा से ज्यादा ही लेके ताकि यह धागा शिलाई में हमेरा चला जाएगा तो थोड़ा से ज्यादा ही लेगे इतना ले लेते हैं और इसके अंदर से हमें इस तरह से करके इसको खीच देना है इस तरह से हमारा फिनिश हो गया अब हम इस तरफ आएंगे इस तरफ हमको यहां फिर से हम धागा जोड़ेंगे यहां पर फिर से जोड़ लेंगे और जोड़ करके इस दो सलाई हो गयी है छे सलाई हमें छे लाईने और हमें बूलनी है यानि 12 बूल hacking यह हो जाएंगी तो इतना हमें चलिया कर ले यह तोट अच लाइन बूलने फिर दिखाते हैं कि आगे क्या करना है यह देखिए फ्रेंट्स यह हमने दुनों तरफ से आठाट लाइने पूरी कर ली है अब हमने इसको भी फिनिस कर दिया है और यह तो फिनिस पहले से ही था अब हमारा यह कंपीट हो चुका है अब चलते हैं कि इसी किस तरह से सिलाई करनी है तो इसको पहले हम उन्टे की कर लेनी हैं तो ध्यान देने वाली बात यहां पे हम यह वाइट का वाइट से और पिंक का पिंक से इस तरह से फीर से वाय्ट पर वाइट और फिर से यहाँ तक हम चूल worsh specially चूड़ देंगे इतना शूड़ देंगे तो चलिए सीलाई कर ले और इतना यहां तक आती यह यह से छोड़ देंगे यह सब सिलाई करना है जिस कलर का है उसी कलर से सिलाई करना है पिंक है तो पिंक वाइट है तो वाइट चलिए कर लें यह पूरा सिल चुका है अब यह रह चुका है यहां वाला हिस्सा इतना खुला और इधर से हमने जो दो पार्ट में डिवाइट किया थ यह देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने चार तरसी सिलाई कर दी है यह देखिए इस सब सिलाई अब इसको सीधा करते हैं यह सीधा हो चुका है और इसका डिजाइन कुछ इस तरह से अब आएगा यह देखिए यह देखिए यहाँ पर मैंने पहना हुआ है अपने ही पैरों में वैसे तो यह मेरे साइज का नहीं है पर मैं पहन के दिखा रही हूं और यह देखिए इस तरह से कुछ दिजाइन इसका आएगा यह वाला डिजाइन सेंटर में जाएगा यह नीचे का है यह की मेरा साइज नहीं है इसलिए लूज हो रहा है यह नौ नंबर का है और इस तरह से कुछ यह आएगा बहुत ही सुन्दर से डिजाइन बनके तयार हुआ है बहुत ही सुन्दर बहुत ही प्यारा कॉंबिनेशन इसका है कैसा लगा जरू बताइएगा आ मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो के साथ में तब तक लिप अब आए सीव अगें राधे राधे